आपकी बेटी की मौत कैसे हुई?
कैसे हुई हम फाइनल क्या बतावें हम तो देखे हैं हमको जब फ़ोन गया हम कि यहाँ बच्ची बल फांसी लगा ली है लेकिन वैसा बात हम आइए आप पावापुरी। लेकिन वहाँ जाने के बाद हमको हमका हमको देखा दी
आप अपनी बेटी की शादी कहाँ और किससे किए थे?
हम अपने बेटी की शादी शेखोपुर सराय निवासी मंतोष कुमार
कितने दिन पहले?
चौदह महीना पहले हम
क्या लगता है आपकी बेटी की हत्या की गई है?
हमको तो पूर्ण विश्वास है कि हमारा बेटी की हत्या की गई है।
फ़ोन पर कभी कभी आपको बताई थी आपकी बेटी कि हमको जो है ससुराल में प्रताड़ित किया जाता है?
हम टौज हम वो वो बच्ची थोड़ा सा गमखोर थी, वो ऐसा हर बात हमसे कहना नहीं, नहीं समझती थी, वो अपने टार बटार करती थी, लेकिन आखिर नहीं टॉर्चर किया गया तो ऐसे चार बच्चे चार महीने के बच्चे को छोड़ करके ये वो जाने का हिम्मत भी नहीं कर सकती है। ये बात
क्या लगता है मैंने उसे आ, मौत के घाट उतारा गया है?
हम मौत के घाट उतारा उतारा गया है, हमको पूर्ण विश्वास लगता है ऐसा ही।
पूर्ण विश्वास है। तो देख सकते हैं हमारे साथ ये लड़की के पिताजी हैं जिनका आरोप है कि उनका जो पति है है ना, पति के ऊपर ही आरोप लगा रहे हैं ना।
हाँ तो और किस पर लगावेंगे जब घर में है पति तो उसके
जानकारी कैसे मिला कि मेरा बेटी को जो है मौत का हो गया है?
वही हमसे फ़ोन किया था।
क्या फोन किया था?
उस मृतका का हस्बैंड जो था, बताया था कि उसका तबीयत ठीक नहीं है, उसे वाल ले जा रहे हैं हम पावापुरी।
आपको क्या बताए थे? अच्छा।
वहाँ गए तो हमको हमको देखने के लिए तब तक के वहाँ उसको डॉक्टर बोला या अपने मन से वहाँ हम जब पावापुरी हॉस्पिटल घुसे तो उन लोग वहाँ से निकल रहा था। हम पीछे करते करते जब उसके गांव आए,
अच्छा, ये बताइए कि जब ये बताइए ये बताइए आप लड़की के पिता हैं, ले रहे हैं ना सर, लड़की के पिता हैं और कहीं ना कहीं यदि वो व्यक्ति जो है आ, अपनी पत्नी को जो है मौत के घाट उतारते तो हॉस्पिटल क्यों ले जाते?
अशोक को क्यों ले जाते थे वो तो हम हम नहीं बता सकते हैं कि क्यों ले जाते। हमसे तो कहे कि उसका तबीयत ठीक नहीं है, दो दिन से खाना नहीं खाई है।
तो ये भी तो हो सकता है कि सही बात हो, तबीयत ठीक नहीं है।
और ये बात ये बात ये बात तो डॉक्टर के साथ भी बोला है, तो ऐसा कि
डॉक्टर डॉक्टर जब वहाँ देखे थे आपकी बेटी को कि कुछ क्या है नहीं है, जो डॉक्टर क्या बताया आपको?
डॉक्टर वहाँ देखा कि डॉक्टर का कहना था कि अगर दो दिन से खाना नहीं खाया या मानसिक टेंशन था तो इसका गला पर जो निशान है क्यों कैसे है, ऐसा बात डॉक्टर शायद बोला था, शायद हम कहते हैं हमारे सामने का वो बोले हैं जो लड़की का भाई है उसके सामने बोले हैं।
डॉक्टर ये बात बोले हैं? किस किसके सामने बोले हैं? तो लड़की के भाई यहाँ पर हैं? अभी नहीं है, लेकिन देख सकते हैं संदेहास्पद कहानी है, क्योंकि इनका कहना है कि डॉक्टर साहब ही बताए हैं कि यदि दो दिन से भूखा रहती तो उनके गले पर निशान क्यों आता। हालांकि गले पर निशान है या नहीं तो जांच का विषय है, लेकिन ये भी सवाल उठता है कि आखिर लड़, लड़की के जो पति थे या उनके ससुर ससुराल वाले जो थे, यदि उनकी हत्या करती तो पावापुरी पावापुरी हॉस्पिटल जो है क्यों ले जाते, ये प्रशासन के लिए भी जांच का विषय है। लेकिन जिस तरह से परिजनों का आरोप है, लड़की के पिता का आरोप है, लड़की के परिवार का भाई बहन सारा सारे लोगों का आरोप है कि हमारे जो है बेटी का जो है मौत के घाट उतारा गया है, जिसमें क्या सच्चाई है जांच का विषय है। तो अभी देख सकते हैं हम शेखोपुर सराय में ही थाना जिला प्रशासन शेखपुरा शेखपुरा के जस्ट बगल में ही मौजूद हैं और यहाँ जो है एफआईआर किया गया है है ना। तो एफआईआर में अब क्या होता है कि जांच का विषय है। बाकी जो भी लोग वीडियो को देख रहे थे, आप लोग जो है इनकी प्रतिक्रिया को देखकर कुछ समझ ही सकते हैं। बाकी सभी का बहुत बहुत आभार, धन्यवाद, जय हिंद।